आम्रपाली भी आई अक्षरा सिंह के सपोर्ट में। जी हाँ, जिस तरह से भोजपुरी इंडस्ट्री में अक्षरा सिंह पर विवाद हो रहे हैं, उसके बाद अब आम्रपाली उनके सपोर्ट में आ गई हैं। आपको बता दें कि नीलकमल ने एक मजाक मजाक में गाना गाया, जिसे उनके साथ जो व्यक्ति वहां पर रिहर्सल कर रहा था उसने रिकॉर्ड किया और उस क्लिप को वायरल कर दिया और बहुत सारी जगहों पर ये गाना बजने लगा। लोग जो अक्षरा के विरोधी हैं इस पे मज़ा ले रहे हैं, तो अक्षरा के सपोर्टर्स उनके सपोर्ट में आ गए। उसी तरह से उनके सपोर्ट में आ चुकी हैं भोजपुरी एक्ट्रेस आम्रपाली दुबे। वैसे आम्रपाली ही नहीं, इनके सपोर्ट में बहुत सारे लोग आ चुके हैं। वैसे काफ़ी लोगों का ये कहना है कि पवन सिंह को खुश करने के लिए नीलकमल ने ये सब कुछ किया है, लेकिन अभी एक चैट वायरल हुई है जिसमें ये साफ पता चल रहा है कि नीलकमल ने ये गाना तो गाया है, लेकिन पवन सिंह को खुश करने के लिए नहीं। ये सब कुछ ये ऑफ रिकॉर्ड था और नीलकमल ने जब ये गाना गा रहे थे तो किसी ने इस गाने को रिकॉर्ड करके वायरल कर दिया है। वैसे आपको ये बता दें कि लोग अब ये कह रहे हैं कि नीलकमल को इसके लिए माफ़ी मांगनी चाहिए अक्षरा सिंह के। और तो और लोगों का ये भी कहना था कि लोग नीलकमल को एक अच्छे गायक के तौर पर देख रहे थे, लेकिन नीलकमल ने जिस तरह की घटिया हरकत की है उसे देखने के बाद ये लग रहा है कि नीलकमल भी भोजपुरी के उन्हीं कलाकारों में से एक हैं जो कि अश्लीलता को बढ़ावा देते हैं। वैसे कुछ का तो ये भी कहना है कि नीलकमल ने जानबूझकर सस्ती लोकप्रियता के चक्कर में ये सब कुछ किया है, ताकि काफ़ी दिनों से नीलकमल और विवादों का वैसे देखा जाए तो गहरा नाता नहीं है, लेकिन नीलकमल का नाम कभी इस तरह से उभर कर नहीं आया जिस तरह से भोजपुरी के अन्य कलाकारों का उभर के आता है, फिर वो चाहे रितेश पांडे हों या फिर अरविंद अकेला कल्लू। वैसे आपको बता दें कि नीलकमल के कई गाने हैं जो 100 मिलियन और 200 मिलियन क्रॉस कर चुके हैं, लेकिन अभी भी वो एक बड़ा नाम नहीं बन पाए हैं। भोजपुरी जगत की हॉट और मसालेदार gossip के लिए हमें subscribe करना बिल्कुल ना भूलें।